नमस्कार, मैं Samar K Mukherjee और आप देख रहे हैं Digifilming. आज बात करेंगे हम फिल्म मेकिंग के उस पहलू की जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और सबसे ज़्यादा क्रिएटिव है, और वो है स्क्रिप्ट राइटिंग। देखिए, किसी भी ब्लॉकबस्टर फिल्म जो होती है उसका जान होता है उसकी स्क्रिप्ट, उसकी कहानी। अगर आपके पास एक स्ट्रॉन्ग कहानी है तो समझिए आपके पास एक पोटेंशियल ब्लॉकबस्टर पहले से ही मौजूद है। तो चलिए जानते हैं वो 5 सीक्रेट्स जिसकी वजह से आपकी स्क्रिप्ट, आपकी कहानी, आपकी स्टोरी नेक्स्ट लेवल तक जा सकती है। पहला सीक्रेट है चूज ए सॉलिड कॉन्सेप्ट। सबसे पहले जरूरी है कि आपका कॉन्सेप्ट यूनिक, वो एंगेजिंग हो, यानी लोगों को एंगेज करता हो और इस तरह का हो जो कॉमन थीम पर तो आधारित हो लेकिन उसका प्रेजेंटेशन डिफरेंट हो, जिसमें कि दर्शक सोचने पर मजबूर हो जाए। क्योंकि अक्सर होता है क्या, लोग सोचते हैं कि कोई नया स्टोरी लेके आए, कोई नया थॉट लेके आए, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। थॉट लगभग कॉमन होता है लेकिन उसका प्रेजेंटेशन, उसके अंदर के जो एलिमेंट्स है वो डिफरेंट होता है और यही एलिमेंट्स आपको खोजना है जो लोगों को कनेक्ट कर सके उसके कैरेक्टर से, उसके इमोशन से। देखिए, जैसे एक एग्जाम्पल लेते हैं, थ्री इडियट्स एक सिंपल कॉलेज स्टोरी थी लेकिन उसमें दोस्ती, करियर स्ट्रगल और अनकन्वेंशनल थिंकिंग का कॉम्बिनेशन था। आपको भी कुछ ऐसा ही क्रिएटिव एंगल ढूंढना है। उदाहरण के लिए सोचिए आप एक लव स्टोरी लिख रहे हैं तो उसमें आप एक सोशल इशू को जोड़ सकते हैं या फ्यूचरिस्टिक एलिमेंट्स को जोड़कर उसे एक नई दिशा दे सकते हैं। तो इस तरह से कोई भी नॉर्मल जो कॉमन थीम है उसको एक प्रेजेंटेशन के रूप में अलग एक आकार दे सकते हैं, अलग एक दिशा दे सकते हैं। Secret number 2, compelling characters. Story के बाद जो सबसे महत्वपूर्ण एलिमेंट्स होता है वो है कैरेक्टर्स। आपका कैरेक्टर्स दमदार होना चाहिए, कोई भी एक्टर उस कैरेक्टर को निभाने के लिए लालायित हो। अगर आपके कैरेक्टर्स रिलेटेबल और लेयर्ड है तो ऑडियंस इमोशनली कनेक्ट करती है। आपको प्रोटैगनिस्ट यानी हीरो का गोल क्लियर रखना होगा और एंटागनिस्ट यानी विलेन को रखना होगा स्ट्रॉन्ग और कॉम्प्लेक्स। और हाँ, आपके हर कैरेक्टर का अपना एक आर्क होना चाहिए और उसके अंदर एक ऐसी विशेषता होनी चाहिए जिससे दर्शक उसे हमेशा याद रख सके। जैसे शोले में जय वीरू की दोस्ती, गब्बर का खतरनाक अंदाज, जेलर और सुरमा भोपाली का चुटीला अंदाज, वसंती का बिंदास वो बातूनी कैरेक्टर और ठाकुर का बदला। हर कैरेक्टर की अपनी एक मजबूत पहचान और आर्क था। इस फिल्म में हीरो और विलेन दोनों ही इमोशनली चार्ज्ड थे, जिससे ऑडियंस उनसे जुड़ सकी। और इधर बीच का एक वेब सीरीज पंचायत को अगर आपने देखा होगा, इसके सीजन 1, 2, 3 सब आए हैं, तो उसमें आप हर एक कैरेक्टर को अपने से रिलेटेड पाएंगे। आपको लगेगा कि ये तो नेक्स्ट डोर का कैरेक्टर है, जिससे आप रिलेट कर पा रहे हैं, जिससे आप इमोशनली जुड़ पा रहे हैं। और यही खास अंदाज होता है अच्छे कैरेक्टर का, जिसे आप हमेशा याद रख सकें।
Secret number 3, engaging plot structure. Blockbuster script का मतलब होता है एंगेजिंग और बैलेंस्ड प्लॉट। देखिए, आपका प्लॉट अगर ज़बरदस्त है, प्लॉटिंग, जिस तरह से किसी प्लॉट पर आप पूरे इमारत का स्ट्रक्चर खड़ा करते हैं, उसी तरह से जो कहानी का प्लॉट होता है, जो आपके स्क्रिप्ट का प्लॉट होता है, उस पर आपकी कहानी खड़ी होती है। तो उसमें इतने सारे टर्न्स एंड ट्विस्ट होना चाहिए ताकि लोगों को ये लगे कि अब नेक्स्ट क्या होगा। ये बहुत ज़रूरी है। बाहुबली की कहानी का स्ट्रक्चर ऐसा था कि हर ट्विस्ट पर सस्पेंस बना रहा। कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा ने पूरे देश को क्लाइमेक्स तक जोड़े रखा। कहानी का फ्लो और प्लॉट ट्विस्ट इतने शानदार थे कि हर सीन स्टोरी को और गहराई में ले गया। आपके कहानी में भी लोगों के अंदाज से विपरीत टर्न और ट्विस्ट होने चाहिए। यानी लोग सोचेंगे कि अब तो ये होगा या मैक्सिमम ये होगा, लेकिन उससे अलग अगर कुछ ट्विस्ट होता है तो लोगों को वो पसंद आती है। Secret number 4, powerful dialogues. आपके जो डायलॉग्स होते हैं वो स्क्रिप्ट की आत्मा होती है, ये आप जान लीजिए। तो आत्मा के बिना शरीर का क्या महत्व है? यानी आपकी कहानी जितना भी अच्छा क्यों ना हो, अगर उसके डायलॉग्स, अगर उसमें डायलॉग्स है तो, कोई कोई कहानी ऐसे होती है जिसमें डायलॉग्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, इसके बारे में हम पिछले एक वीडियो में मैंने बताया था। लेकिन अगर डायलॉग है तो वो उस कहानी की आत्मा है। तो आपको ऐसे डायलॉग्स रखने पड़ेंगे, लिखने पड़ेंगे जो लोगों को हमेशा याद रहे।
बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती रहती हैं।
कितने आदमी थे?
ये डायलॉग्स फिल्म की सिचुएशन को परफेक्टली कैप्चर करते हैं और यादगार बन जाते हैं। DDLJ के डायलॉग्स में प्यार, रोमांस और कॉमिक टच का शानदार संतुलन था। आप भी ऐसे डायलॉग्स लिख सकते हैं जो कहानी की सिचुएशन के साथ साथ कैरेक्टर्स के पर्सनैलिटी को भी दिखाता हो।
डॉन को पकड़ना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन है।
तारीख पर तारीख मिलती रही है, लेकिन इंसाफ नहीं मिला मिलॉर्ड।
सारा शहर मुझे लॉयन के नाम से जानता है।
मोगैम्बो खुश हुआ।
जब दोस्त बना के काम हो सकता है पैट्रिक, तो फिर दुश्मन क्यों बनाए?
जो मैं बोलता हूँ वो मैं करता हूँ, जो मैं नहीं बोलता हूँ वो मैं डेफिनेटली करता हूँ।
एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी, उसके बाद तो मैं खुद की भी नहीं सुन।
सोच लो, बात खत्म करनी है या कहानी शुरू।
पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
और अंत में secret number 5, use of subtext. किसी भी ब्लॉकबस्टर फिल्म के लिए जरूरी है कि उसके स्क्रिप्ट में सबटेक्स्ट हो। सबटेक्स्ट यानी जो सीधे तौर पर ना कहा गया हो लेकिन ऑडियंस उसका मतलब समझ जाते हो, यानी एक तरह से छायावादी जैसे कवि होते हैं उसी तरह से छायावादी लेखक होते हैं जो कहना कुछ चाहते हैं लेकिन कहते हैं कुछ दूसरे ढंग से। और इस तरह का जो सबटेक्स्ट होता है वो बहुत ही आनंददायक होता है, बहुत ही इमोशनल होता है, बहुत ही ज़्यादा कनेक्ट करता है लोगों को। और जो थोड़ा सा भी समझदार होते हैं दर्शक, वो खुद समझ जाते हैं कि जो लेखक है वो क्या कहना चाहता है या जो एक्टर है, जो कैरेक्टर है वो क्या कहना चाहता है। जैसे कभी खुशी कभी गम में राहुल और यशवर्धन के बीच का रिश्ता, उनके बीच का असहज संवाद और बॉडी लैंग्वेज एक गहरे भावनात्मक कनेक्शन को दिखाती है जो डायलॉग से परे है।
मैंने सोचा आप मुझसे प्यार नहीं करते।
इस तरह के जो सीन होते हैं वो आपके स्क्रिप्ट को बहुत ज़्यादा इमोशनल बनाते हैं और बहुत ज़्यादा कनेक्ट करता है दर्शकों से। तो आज मैंने 5 ऐसे सीक्रेट्स बताए जिसके ज़रिए आप एक Blockbuster स्क्रिप्ट तैयार कर सकते हैं। और यकीन मानिए, सिर्फ ये 5 चीज़ों पर अगर आप ध्यान रखते हैं तो आपकी कोई भी स्क्रिप्ट, कोई भी कहानी बेहतर बन सकती है। इस तरह के बहुत सारी चीज़ें, हमारे 2 तरह के कोर्स हैं स्क्रिप्ट राइटिंग के। एक तो कोर्स है जो ट्रेडिशनल कोर्स है जिसमें आप पूरी तरह से 6 मंथ में आप स्क्रिप्ट राइटिंग सीखते हैं, और दूसरा सिर्फ 5 डेज़ का कोर्स है जो एआई से रिलेटेड है। आने वाले दिनों का भविष्य आज ही अपने हाथों में लीजिए और विश्व का पहला अपने तरह का एकमात्र AI powered screen writing mastery का कोर्स करिए मात्र 5 दिनों में। इस ऑनलाइन एआई कोर्स में आप सीखेंगे story writing, short film writing, feature film writing, TV और ओटीटी के लिए content writing, ad film copy writing, फिल्मों के गाने के लिए कमर्शियल लिरिक्स राइटिंग और साथ ही कई एआई टूल्स के जरिए आप सीखेंगे bound script project making, script breakdown और शॉर्ट डिवीजन तथा कैनवा से पोस्टर डिजाइनिंग। और इतना ही नहीं, यह कोर्स आपको सिखाएगा अपने प्रोजेक्ट के लिए पिचिंग और बिजनेस जनरेशन। 30 दिनों के लिए पाइए मेगा डिस्काउंट। अभी कॉल करिए AI powered screen writing mastery in 5 days। याद रखिए, यह कोर्स एस्पायरिंग राइटर्स के अलावा उन सब के लिए है जो फिल्म मेकिंग के क्षेत्र में कुछ करना चाहते हैं। तो आप जल्दी जल्दी इस नंबर पर कॉल करके जान सकते हैं इन कोर्सेज के बारे में। तो आज का वीडियो कैसा लगा, अगर आपको कनेक्ट कर रहा हो तो निश्चित तौर पर नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए और इस तरह का ही प्यार हमें देते रहिए। नमस्कार।